दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे घरेलू और आसान और बहुत एक कारगरन उसके बताने वाले हैं जिनका इस्तिमाल करके आप घर पर ही अपने सरीर का खून साफ कर सकते हैं और सरीर में भरी गंदगी यानि टॉक्सिंस उनको सरीर से बहर बहुत आसानी से निकाल सकते हैं दोस्तों आप जानते होंगे कि जब भी हमारे सरीर में कोई बीमारी होती है तो वो हमारे सरीर में टॉक्सिंस की वज़े से होती है और जब हमारा खून दोसित हो जाता है तो बहुत सी बिमारियां हमारे सरीर में अपना घर बना लेती है तो सरीर को सुध करना और सरीर से टॉक्सिंस यानि भरी गंदगी को बाहर निकालना बहुत जरूरी हो जाता है खून हमारे सरीर के करोडो सेल्स को ओक्सिजन, मिनरल और अन्य पोसक तत्व पहुंचाने का काम करता है और यही सारे सेल्स मिलकर हमारे स्वस्त सरीर का निर्मान करते हैं हमारे गलत तरीके से खान पान करने और अधिक अमलिय पदार्थ और नमक का जादा सेवन करने से ये धीरे धीरे तूसित होने लगता है बोडी से विजातिय पदार्थ जैसे मल, मूत्र वगेरा सही तरीके से ना निकले तो फिर ये सारी गंदगी सरीर के खून में खुल जाती है जिस वजह से हमारी बोडी में अनेक रोग उत्पन हो जाते हैं जिन में चर्म रोग विसेश कर है इसलिए सुष्ट और सुन्दर सरीर की कामना रखने वाले सभी लोगों को रक्त की सुधी और सरीर की सुधी पर विसेश दिहान देना चाहिए दोस्तो खून को प्राकिर्टिक तरीश के तरीके से साफ करने और बोडी के अंदर की सारी गंदकी को बाहर निकालने के लिए इन आहारों का आप अपने खाने में अवज सामिल करें तो आपके सरीर से टॉक्सिंस यानि सारी गंदकी बाहर निकल जाएगी और आपका खून भी साफ होगा और आपको जीवन में कभी बीमारी नहीं होगी आप कभी बीमार नहीं होगे दोस्तो इसके लिए हम आपको बहुत आसान से और बहुती कारगर नुसके बताएंगे जिनका इस्तिमाल करके आप हमेशा जीवन भर स्वस्त रह सकते हैं दोस्तो एक चम्मच आमले का चूरन और आधा चम्मच हल्दी पौडर इन दोनों को मिला कर गरम पानी से रात में सोते समय या सुबह खाली बेट लेते रहने से खून साफ हो जाता है आप इसे हबते में दो या तीन बार ले सकते हैं इससे आपका खून हमेशा ही साफ रहेगा और आपके सरीर से टॉक्सिन्स यानि विसाले पदार्थ बाहर निकलते रहेंगे इसके अलावा नीम की पकी हुई दस निबोली लगातार चूसने से सभी रोग खतम हो जाते हैं और आपका खून साफ होता है शरीर से जो टॉक्सिन्स है विसाले पदार्थ है वो आसानी से दूर हो जाते हैं दोस्तो आवला खून में बढ़ी हुई गर्मी को कम करने का काम करता है खून में जमा मल विष इन सब को दूर करके रक्त को सुध करता है मांस में गर्मी को बढ़ाकर मांस के मल को जला देता है मान स्पेशी को सुद्ध करता है आमला हर तरह से बोडी की एक एक चीज की सफाई कर देता है चम्र रोगों में ये काफी लाब दायक है इसमें विटामिन सी का भंडार भरा पड़ा है ये नया खुन बनाना और बोडी की सारी गंदकी को बाहर निकालना ये इसका विसेश काम है इसके अलावा आप नारंगी, गाजर, अमरूद, बेर, परवल, पालक, सेम और गंणा ये सारी चीजें आप इस्तिमाल कर सकते हैं इनका सेवन कर सकते हैं ये हमारे खुन को साफ करने का काम करती हैं इसलिए इन सभी चीजों को अपने आहर में जरूर सामिल करें लाल टमाटर का जूस रोजाना सुभह और साम एक गलास पीने से रक्त साफ होता है त्वेचा पर होने वाले पिंपल, खुजली, त्वेचा का रूखापन, सूखापन और लाल चकते ये सभी रोग जड़ से दूर हो जाते हैं, जड़ से खतम हो जाते हैं साट ग्राम करेले का जूस एक कप पानी में मिला कर कुछ दिनों तक इसका सेवन करने से बोड़ी का दूसित खून एकदम साफ हो जाता है नीम्बू भी हमारे खून को साफ करने का काम करता है मिलाएं, अलग से सिर्फ गरम पानी में नीम्बू का रस मिलाएं, नीम्बू का जूस मिलाएं और इसको चाई के तरह सेवन करें, तो इससे बहुत जल्दी आपके खून की असुद्धी दूर होगी और आपके सरीर से टॉक्सिंस बहुत आसानी से बाहर निकल जाएंगे इसके साथ आप 25 ग्राम मुनका रात को पानी में भीगोकर रख दें और सुबहे उनके बीच बाहर निकाल दें और इसको अच्छे से बारी एक पीस कर एक कप पानी में मिला कर रोजाना पीने से बोड़ी की सारी गंद की बाहर निकल जाती है और खून साफ हो जाता है और सरीर से टॉक्सिंस और विसले पदार्थ सब हमारे सरीर से बाहर निकल जाते है दोस्तों ये थे बहुती कारगर और बहुती बहुत बार आजमाए हुए ऐसे नुसके जिन से हमारा खून भी साफ होता है और हमारे सरीर भी सुद्ध बनता है हमारे सरीर से सारे टॉक्सिंस भी बाहर निकल जाते हैं जब हमारा खून साफ रहेगा, हमारे टॉक्सिंस सरीर में नहीं रहेगे, तो जीवन में हम कभी बीमार नहीं पड़ेगे, दोस्तो छोटी बीमारी या बड़ी बीमारी कोई भी हमारे सरीर में अपना घर नहीं बना पाएगी, जितने भी हमने आपको नुस्के बताए हैं इन से आपको कोई नुकसान नहीं होगा इनकी कोई साइड अफेक्ट नहीं है और इनके फायदे आपको खुद बखुद नजर आएंगे यदि आप इन में से कोई भी नुस्का इस्तिमाल करते हैं तो इसका आपको भरपूर मिलेगा और इसके रिजल्ट आपको अच्छे से देखने को भी मिलेंगे दोस्तो आज के लिए सिर्फ इतना ही हमारी वीडियो और बताएगे टिप्स दी गए जानकारी आपको अच्छे लगी हो तो हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और दूसरे लोगों दूरून के आसान से उपायों के साथ तब तक आप है स्कुराते रहे हैं और अपना फ्टाल रहे हैं